नमस्कार, हम Advanced Fertility Gynae Center से आपसे बात कर रहे हैं यह Center लाजपतनगर और नौईडा में है इनकी लिए Dr. Dr. Kabiri Banerji जो की AIM से trained है और UK से भी trained है और 8,000 से ज्यादा बेबीज डेलिवर होई हैं IVF, IUI और सरोगेसी के जरिये आज हम आपसे डिसकस करने वाले हैं कि IUI क्या है IUI का मतलब है husband के शुकरानों को uterus में डालना IUI का फुल फॉर्म है intrauterine insemination कौन से पेशन्स IUI से कंसीब हो सकते हैं जिनके शुकरानों थोड़े वीख है जो लेडीज कोई tablets लेके pregnant natural नहीं हो पारी है जिनको physical intercourse में problem है और जिन में कोई भी कारण पता नहीं लग रहा है ये सारे patients IUI से pregnancy की कोशिश कर सकते हैं IUI एक patient का natural cycle या stimulated मतलब medicine दे के और भी eggs बना के हम IUI कर सकते हैं किसी भी IUI cycle में follicle monitoring होता है usually period के 7-8 दिन से शुरू होता है और हर 2-3 दिन किया जाता है जब तक follicle का size 18-20 mm की ना हो जिस दिन follicle rupture होता है उसी दिन IUI किया जाता है जैसे आप इस picture में देख रहे हैं washed sperm को लेके uterus के अंदर inject किया जाता है और फिर sperm tube से जाके egg से मिलके pregnancy ठहरने की chances होती है एक IUI का cycle period के पहले या दूसरे दिन से शुरू होता है और usually 15-18 दिन लगता है सबसे best होता है कि period शुरू होने के 2-3 दिन पहले आप center आके doctor और team के साथ अपनी check-up करा ले ताकि कोई ऐसी factors हों जैसे fibroid, thyroid, sugar ये सारी treatment हो जाए IUI शुरू होने से पहले जिस दिन IUI करते हैं आप उसी दिन अपने घर या शहर वापस जा सकते हैं Usually 2-5 विजिट लगते हैं होस्पिटल में होस्पिटलाइजेशन की जरूरत नहीं है और husband को सिर्फ एक ही दिन आना पड़ता है Success rate 10-25% है Natural cycle conception usually 10-15% होता है per month IUI उसको और 10-15% बढ़ा देता है Usually 3-4-5 cycle कर सकते हैं पर IUI में अगर 3-4 cycle में result नहीं आ रहा है तो आगे बढ़के IVF और अन्य तरीके अपनाने चाहिए यदि आपको IUI या IVF में कोई भी प्रश्ण है तो आप इन email ID और telephone numbers में हमसे संपर्क कर सकते हैं धन्यवाद